दोस्तों साल 1993 में बड़े परदे पर रिलीज होने वाली बॉलिवुड की अब तक की सबसे सफल फिल्मों में शुमार रही फिल्म हम आपके हैं कौन जो अभी तक दर्शकों का फीवरिट बना हुआ है तब ही तो हर संडे इस फिल्म का प्रिसार अंजजी सिनमा पर होता है ज उनकी जबदस्त अदाइगी के लिए जनिता से खूब प्रुटसाहन मिला है लेकिन दोस्तों आफ फिल्म में नौकरानी चमेली का कैरेक्टर प्ले करने वाली अदाकारा प्रियारून की प्रोफेशनल लाइफ से तो अच्छे से वाकिफ होंगे पर शायद ही आप इनकी प वालों के जवाब देंगे तो बस बने रहें वीडियो के एंट तक साथ इस खूबसूरत अभिनेतरी के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें फिल्म आपके हैं कौन में चमेली की भूमी का निभाकर घर घर में मशूर होने वाली अभिनेतरी प्रियारून का जन्म हुआ 17 अगस्त 1967 को मुंबई महराष्ट्र में इसलिए इन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई यही से कम्प्लीट की बात करें इनके अपने करिर की तो आपको बता दें इन्होंने अपने अक्टिंग करिर की शिर्वात की साल 1988 में आई मराथी फिल्म रंगत संगत से जसके बाद इन्होंने मराथी के और भी कई सूपर हेट फिल्मों में अपनी अक्टिंग से जान डाल दी मगर इने अभी तक उतनी बड़ी पहचान नहीं मिली थी जसकी वो हकदार थी मगर साल 1993 में आई बॉलिवुड की सबसे पारिवारिक फिल्म हम आपके हैं कौन में इन्हें नौकरानी चमेली का किरदार ने भाने का मौका मिला चमेली का किरदार ने भाकर प्रियार और बॉलिवुड में जाना माना नाम बन गई हालाकि इनके करियर की सबसे सूपर धूपर हिट फिल्म रही सोना अची मुंबई धमाल जोडी देवा शपत लेकिन अगर बात करें इनकी पोसन लाइफ की तो इनके पती का नाम है लक्षमिकांद बेड़े जो पेशिय से एक मराथी और बॉलिवुड आक्टर थे जोने आपने फिल्म अनारी और हम आपके हैं कौन में लल्लू का किरदार ने भाते देखा होगा मगर साल 2004 में एक बीमारी की वजह से इनका निधन हो गया पती के बाद बात करें इनके बेटे की तो इनके बेटे का नाम है अभने बेड़े जो की अभी अपनी स्वीट 23 की एज में है लेकिन बात करें इनके बेटे के प्रोफेशन की तो अब इनेत्री प्रिया अरून का बेटा भी इनकी तरह एक मराथी टीवी आक्टर है जिसने अपने माता पिता से ही आक्टिंग के छोटे बड़े स्किल्स सीखे हैं जहां इनोंने पढ़ाई के साथ साथ ही आक्टिंग की बारीकियों को अपने घर पर अपनी ममी के जरिये सीखना शुरू कर दिया जिसका नतीज़ा ये निकला कि साल 2016 में इने एक मराथी फिल्म ती सद्ध्या के करते में अपनी आक्टिंग का जलबा बिखेरने का मौका मिला और इसे फिल्म से इनोंने अपने आक्टिंग करियर में पहला कदम रखा जहां दर्शिकों को इनकी ये मराथी फिल्म खूब पसंद आई जिसमें अपने की आक्टिंग भी काफी हिट साबित हुई जिसके बाद इनने मराथी फिल्म इंडस्ट्री में एक चॉकलेट अक्टर के नजर से देखा जाने लगा और अभी भी अपने मराथी फिल्म इंडस्ट्री के कई प्रोजक्ट में काम कर रहे हैं अंतमी बात करें प्रिया अरून की बहु की तो जैसा आपने देखा कि इनका बेटा अभी 23 साल का है जहां पर अभी इन्होंने कुछ साल पहले ही फिल्मों में अपना हाथ आज़माना शिरू किया है ऐसे में ये एक करियर को उचाई पर पहुचाने के लिए फिल्मों में काम करने को लेकर बहुत जादा फोकस्ट है इसलिए उन्होंने अभी तक शारी नहीं की है ना है इनकी कोई गल्फरेंड है तो दोस्तों आपको एक्ट्रोस प्रिया अरूं की पॉसल लाइफ के बारे में जानकर कैसा लगा आप हमें अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलवर्ड इंडस्ट्रे से जुड़े ऐसी ही कलाकारों की नीजी सिंदिगी के बारे में चानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले